Hey everyone, welcome to my channel. तो ये है क्लास फाइव की हिंदी सुनहरी धूप का पहला चैप्टर, जिसको कहते हैं कांटों में rah banate hain। तो चैप्टर का नाम हमने पढ़ लिया, कांटों में rah banate hain। तो कांटों में कैसे rah बन सकती है, तो इसी चैप्टर के नेम से हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर क्या बताया गया है, सबसे पहले इन दो लाइंस को पढ़ते हैं। प्रत्येक मनुष्य के जीवन में कठिनाइयाँ आती हैं, हमें कठिनाइयों से भयभीत नहीं होना चाहिए, मतलब हमें अपनी कठिनाइयों से डरना नहीं चाहिए, बल्कि धैर्यपूर्वक उनका सामना करना चाहिए। जो मनुष्य अपने धैर्य एवं विवेक से काम करता है वही विजय प्राप्त करता है। मतलब हमें पेशेंस के साथ काम करना चाहिए ताकि हम किसी भी मुश्किल का कोई समाधान, कोई सॉल्यूशन निकाल सकें। क्योंकि अगर हम किसी भी प्रॉब्लम को देख के पहले ही घबराने लग जाएंगे तो उसका हम सॉल्यूशन नहीं निकाल पाएंगे। अगर हमें सॉल्यूशन निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए बहुत ध्यान से बैठकर सोचना पड़ेगा, ठंडे दिमाग से सोचना पड़ेगा, घबराकर नहीं सोचना है और मेहनत हमें निरंतर करनी है। सच है, विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। विपत्ति जब आपके ऊपर कोई परेशानी आती है तो कायर मतलब जो काम नहीं करता है उसी को सबसे ज़्यादा डर लगता है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। मतलब सूरमा किनको कहते हैं, जो शूरवीर होते हैं, ठीक है, वो विचलित नहीं होते, मतलब अपने पथ से जग डगमगाते नहीं, ठीक है, घबराते नहीं। तो क्षण एक ही नहीं, एक नहीं धीरज खोते, मतलब एक में एक भी पल वो धीरज नहीं खोते। तो यहाँ पर बताया गया है कि जब कभी भी कोई परेशानी आती है तो जो कायर होता है, जो काम करना नहीं चाहता, वो ही घबराता है। जो वीर होते हैं वो बिल्कुल भी परेशान नहीं होते हैं। वो क्या करते हैं, वो धीरज रखते हैं। उनको पता है कि ये जो परेशानी है थोड़े समय के लिए है, हम अगर धीरज से काम लेंगे तो हमें हमें इसका सॉल्यूशन आसानी से मिल जाएगा और हम इस परेशानी से निकल पाएंगे, है ना। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में rah banate hain। विघ्न मतलब परेशानियां, तो उनको गले लगाते हैं, मतलब ये किसकी बात की गई है, वीर लोगों की, जो किसी भी परेशानी को देखकर घबराते नहीं है। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके आदमी के मग में। मतलब ऐसा कौन, ऐसी कौन सी परेशानी है पूरे संसार में जो आदमी की जिंदगी में हमेशा रह सकती है। ऐसा तो कभी भी नहीं होता ना। खम ठोक ठेलता है जब नर, खम ठोक, खम ठोक ठेलता मतलब ये क्या है, मतलब जब किसी चीज के लिए, मतलब लड़ने के लिए जब हम लड़कारते हैं, पर्वत के जाते पांव उखड़, मतलब जब हम हर तरीके से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं कि नहीं इस परेशानी का सामना मैं करके रहूंगा या रहूंगी, तो क्या होता है, पर्वत के जाते पांव उखड़, तो पर्वत के भी पांव उखड़ जाते हैं। मतलब यहाँ पर ये है, कवि इसको कवि ने क्या किया है, रिलेट किया है किससे, पर्वत से, कि अगर इंसान अपनी ज़िंदगी में एक दृढ़ निश्चय कर ले कि मैं कभी भी किसी भी परेशानी से घबराऊंगा नहीं और उसका डट कर सामना करूंगा, तो वो उसका सॉल्यूशन बहुत आसानी से निकाल लेता है। जिस तरीके से अगर हम पर्वत पर पर्वत को उखाड़ने की ठान लें तो हम उसको उखाड़ कर ही रहते हैं, है ना। तो ये एक उन्होंने यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है। मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। तो यहाँ पर कहा है कि मानव अगर जोर लगाए, मानव अगर मेहनत, इंसान अगर मेहनत करे तो क्या होगा, पत्थर को भी पानी बना सकता है। मतलब इंसान की मेहनत में इतनी ताकत होती है कि वो पत्थर को भी पानी बना दे। गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर। मतलब एक से एक अच्छा और तेज गुण हर इंसान के अंदर मौजूद है, बस आपको उस गुण को पहचानने की ज़रूरत है। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो। तो जिस तरीके से मेहंदी में लाल, मेहंदी का कलर होता है, मतलब आप मेहंदी लगाते हो हाथ में, थोड़ी देर बाद उतार देते हो, लेकिन उसका कलर जो है वो आपके हाथ पर रह जाता है। उसी तरह आपने देखा होगा कि आप कैंडल जो होता है, कैंडल के बीच में जो होती है वो क्या होती है, कॉटन थ्रेड ही तो होता है जिसमें आग जलती है। तो उसी वर्ती का बीज, अब यहाँ पे इन्होंने जो एग्जाम्पल दिया है वो दिया है दिए का, कि दिए में जो वो बाती होती है, दिए की बाती, वो क्या करती है, उसी से तो उजाला होता है, है ना। बात बत्ती जो नहीं जलाता है रोशन नहीं वह पाता है, रोशनी नहीं वह पाता है। मतलब अगर आप इस बत्ती को जलाओगे नहीं तो आप रोशनी कैसे पाओगे। तो यहाँ पर इसका ताल्लुक किससे है, इसका रिलेशन किससे है, आपके दिमाग की बत्ती से। मतलब अगर आपका दिमाग सही टाइम पर नहीं जलता और आपके दिमाग की बत्ती नहीं जलती, तो बताओ कैसे आपकी ज़िंदगी में रोशनी आएगी। तो कभी भी आगे बढ़ने के लिए हमें क्या करना है, निरंतर मेहनत करनी है, नए नए तरीकों को सोचना है, ठीक है, कभी भी हार मानकर नहीं बैठना है और अपने दिमाग को बिल्कुल तेज़ी से दौड़ाना है कि मैं किस काम को कैसे कर सकता हूँ। और ये बात आप अपने रेगुलर डेली यूज़ में भी कर सकते हैं कि आपका स्कूल से आने के बाद क्या रूटीन हो सकता है, उस पर आप हंड्रेड परसेंट फोकस रखें। अगर आपने एक घंटा सिर्फ पढ़ाई को दिया तो वो एक घंटा मतलब एक घंटा आपका डेडिकेटेड होना चाहिए पढ़ाई के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप एक परिवर्तन ला सकते हो अपनी लाइफ में एक डिसिप्लिन के साथ। नाउ इसके प्रश्न के उत्तर दे देते हैं भाई।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर, विपत्ति किसको दहलाती है? किसको दहलाती है? जो कायर लोग होते हैं वो ही परेशानियों से घबराते हैं। विपत्ति आने पर कौन विचलित नहीं होता? जो सूरमा होते हैं या फिर हम कह सकते हैं जो वीर लोग होते हैं वो विचलित नहीं होते। मानव के भीतर क्या छिपा है? मानव के भीतर एक क्या चीज छिपी है? मानव के भीतर छिपा है एक गुण। हर एक मानव के अंदर एक गुण है जिसको उसे पहचानने की ज़रूरत है। इस कविता के कवि का नाम बताओ। तो इनका नाम है रामधारी सिंह दिनकर। कविता का कोई अन्य उपयुक्त शीर्षक सोचकर बताओ। तो ये चीज़ आप खुद सोचिएगा, क्योंकि मैं बता दूंगी तो आप इसका आंसर आसानी से लिख लोगे। आपको भी थोड़ा सा अपने दिमाग पे डालना चाहिए ज़ोर, तो ज़ोर डालिए और इसका आसा एक अच्छा सा शीर्षक बताइए। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको बता दूंगी। Then विपत्ति आने पर सूरमा क्या नहीं करते? विपत्ति आने पर जो सूरमा होते हैं, सूरमा मीन्स जो वीर लोग होते हैं, वो घबराते नहीं हैं। बाधाएं किसके सामने नहीं टिकती हैं? वीर लोगों के सामने बाधाएं नहीं टिकती हैं। जिसने ठान ली कि मुझे कोई काम करना है, उसके लिए कोई भी बाधा मायने नहीं रखती। पर्वत के पांव कब उखड़ जाते हैं? जब इंसान दृढ़ निश्चय कर ले कि मुझे ये काम करना है तो पर्वत के भी पांव उखड़ जाते हैं। मानव के जोर लगाने पर क्या होता है? मानव के जोर लगाने पर उसे कामयाबी हासिल होती है, क्योंकि वो किस निरंतर एक ही डायरेक्शन में क्या करता है, मेहनत करता है। मानव के गुण किसके समान है? तो यहाँ पर जो आपको इसमें दिया है उसी के हिसाब से हम यहाँ पर इसका आंसर लिखेंगे, ठीक है। गुण बड़े एक से एक प्रखर हैं छिपे मानवों के भीतर। तो इन्होंने यहाँ पे किसके लिए दी थी? मेहंदी का दिया था, मेहंदी का एग्जाम्पल दिया था और इन्होंने एक दिए का एग्जाम्पल दिया था। तो वही हमें क्या करना है, यहाँ पर बताना होगा कि जिस तरीके से दिए की जो बाती होती है वो जलती है और ऐसे ही जो मेहंदी की लाली होती है वो हाथों पर आती है, उसी तरीके से हमें भी अपने ज़िंदगी में अपने दिमाग की बत्ती को जलाना चाहिए ताकि हम सभी काम सही टाइम से और, और सही तरीके से कर सकें और किसी भी काम से हम घबराएं ना। हमें किसी भी मुसीबत का सामना कैसे करना चाहिए? निरंतर डटकर हमें करना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए और हर मुश्किल, हर परेशानी के बाद आसानी होती है, वो तभी होगी जब हम बिल्कुल वीरता के साथ उस चीज़ को झेलेंगे या सामना करेंगे।
अब इसका हमें मीनिंग लिखना है। बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है, मतलब दिमाग की बत्ती जो नहीं जलाता है उसको किस तरीके से रास्ते दिखाई देंगे। रास्ते दिखाने के लिए अगर हम किसी परेशानी परेशानी में हैं और हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है तो हमें अपने दिमाग की बत्ती जलानी पड़ेगी, हमें अपने दिमाग को दौड़ाना पड़ेगा, अलग अलग ऑप्शंस को सोचना पड़ेगा, तभी हमारे पास कोई सॉल्यूशन आएगा। है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके आदमी के मग में। ऐसी कौन सी परेशानी है जो इंसान की ज़िंदगी में टिक सकती है? ऐसी कोई भी परेशानी नहीं है, क्योंकि ऊपर वाले ने आपको इतनी ताकत दी है कि आप अच्छाई को भी बुराई में और बुराई को भी अच्छाई में पलट सकते हो। ये आप पर डिपेंड करता है कि आपकी जो संगति है वो किस तरीके की है। तो आपके अंदर इतनी ताकत है कि आप सब कुछ कर सकते हो, सब कुछ। कविता के तुकांत शब्द छांट कर लिखो। तो यहाँ पे आती, दहलाती, होते खोते, इस तरीके के वर्ड्स आपको क्या करना है, ढूंढ कर लिखने हैं। ये मिलान करो। ये मैं वाला, ये वाला पार्ट मैं नहीं कराऊंगी, आपको खुद से करना है। सो मैंने यहाँ तक करा दिया है। That's all from my side. I hope आपको समझ में आया होगा। If yes please like share and subscribe. That's all, thank you.